और जिसमें रूस की राज़दानी मौसको में खलबली मचा दी, पुते ने आरूप लगाया कि यूक्रेन ने ये ड्रोन मौसको में मौजूद आम लोगों को निशाना बनाने के लिए बेज़े थे और जेलन्सकी ने आतंकी हमले के जरिये रूस को देलाने की प्लानिंग की जिसके लिए यूक्रेन ने कई ड्रोन एक साथ रूस के एर स्पेस में पहुँचे जिससे मौसको में जोरधार धमाके हुए रूस के राजपती पुतिन ने आरोप लगाया कि ऐसा करके यूक्रेन को दी जंग की आग को और भढ़काना चाहता है उन्होंने दावा किया कि जेलन्सकी ने मौसको पर हमला सरिफ और सरिफ रूस को उपसाने के एरादे से किया और सर्फ पुतिन की ने बलकि रूस के विदेश मंत्री ने तो इस हमले को सीधे-सीधे नर्शनार तक बता दिया उन्होंने आरोप लगाया कि जेलन्सकी ने पश्चिमी देशों के कहने पर रूस में आतंक पहलाने की कोशिश चुरू कर दिया है जिसे उन्होंने पश्चिमी देशों की सलहा पर अंजाम दिया रूस की विदेश मंत्री सारगई लावरोव ने दारोप लगाया कि जेलन्सकी सांती सम्झोते कि आड़ वे पूरे रोस को जलाने के तैयारी में है जिसमें उनकी मदद परते हैं कि पीचे से पश्चिमी देश भी कर रहे हैं रूस की विदेश मंत्री सारगई लावरोव अफरीकी देश रेपबलिक और बुरूंजी के दोरे पर पहुंचे थे जहां उन्होंने मौसको में वे ड्रोन हमले को लेकर जैलन्स की पढ़निशाना साथा साथी ये आरोब मिल गाया कि इसके पीचे पश्चिमी देशों की रूस में आतंकी हमले कराने की बड़ी प्लानिंग है लेकिन दूसरी तरफ अमेरिका ने मॉस्को में वे डोवन हमले की निंदा करते हुए ये दावा कर दिया है कि अमेरिका किसी भी तरह के आतंकवादी हमलों का समर्थन नहीं करता और इसके लिए बकायदा अमेरिकी सरकार की तरफ से एक बयान भी जारिक किया गया जिसमें ये कहा गया कि अमेरिका रूस की राधानी मॉस्को में हमलों का समर्थन नहीं करता हाला कि इस हमले का यूकरेन से संबन था या नहीं इस पर अमेरिका की तरफ से कुछ नहीं का गया लेकिन न्यूज एजेंसी रॉइटर्स को दिये गए एक बयान के मताबिक अमेरिकी सरकार मौस्कोब में हुए हमले पर पहनी नज़र बनाए हुए है अमेरिका ने भी अतावा किया कि वो यूकरेन को लगतार मदद देनाज जारी रखेंगे हाला कि उसने एसाफ कर दिया कि वो किसी भी तरह से रूस के राधानी मौस्कोब पर हुए हमले का समर्तन नहीं करता